हेलो एवरीवन, वेलकुम तू माई चैनल, आज हम क्लास एट, मेंस्टुरेशन, एक्साइस 11.2 का कोश्चन नमबर 6 डिसक्स करेंगे, तो देखें कोश्चन नमबर 6 के है स्टुडेंट्स, फाइंड एरे ओफ एरोंबस, फूस साइड इस 5 सेंटिमेटर एंड फूस अल्टि तक हमारें, एक्रेटा डोला करें चैनल, आप एक इसरी कोश्चन किस तरह से सांज में याएगा, आपपूनिए इस कि नॉलगे इसट कि पाता है, पता है रोंबस कैसे होता है, कईट शेय 가장 कुछ? यह कैसे नहीं कहीं होता है, कि ऐखेंड काेड रहें पोलेब के कोश्चन r और हमें पता रोमबस की all four sides are equal to 5 cm और यह भी हमारी five cm ही है ठीक है अमनला all four are five cm और एंड बोला गया altitude altitude क्या होता है हमारा altitude हमारी होती है एक तरह से height तो हम लिख लेते हैं इसे altitude कितनी है हमारी 4.8 cm ठीक है लिख लिख लिया और बोला गया है कि हमारा जो एक डाइगनल दे रहा है वह हमारा 8 cm लोंग है तो डीवन लिख लेते हैं डीवन सिंपली हमारा कितना है 8 cm लोंग है तो बोला गया find the length of the other डाइगनल माला हमें इस डाइगनल 2 की length निकान ले तो देखिए अब जो यह रूमबस है ठीक है यह जो हमारा यह रूमबस नहीं हृता क्योंकि छो पैलोग्राम होता है सिंपल सी बात समझ मैं धाएगनल संध तो लेख अगे करेंगे देखिए तो लिखेते हैं जो हम कह सकते हैं ऐसे लिख सकते हैं Rhombus is also a palogram, palogram को short form में इस तरह से लिए तो जो palogram की properties होती होதे हैं, हम as a rhombus ले सकते हैं, ठीके? तो palogram के लिए चलिए क्लिए होता है? area तो हम लिख लेते हैं area of palogram जो के एक तरह से rhombus ही है क्या होता है? हमें पता है, पैलोग्राम का area क्या होता है base into क्या height that's it ठीक है base अब देखिए इस तरह से altitude दे रखा था means height दे रखा था इस तरह से कुछ यहाँ पर height रही होगी 4.8 तो height तो 4.8 ते लेंगे अब main चीज इसमें यह है कि हम इसमें इसका altitude क्या लेंगे मरला base क्या लेंगे तो देखो इसी road bus बोला गया है अगर road bus as a kilogram होता है ठीक है उसने बोला है कि paiglegram निकाल लेंगे simply area of यहां से आजाएंगा 24 cm2 तो area of the Paralyram आया है वह हम कह सकते है area of Rhombus भी कह सकते हैं इसको क्योंकि दोनों हमारे same are of Rhombus भी कह सकते हैं इसे use कर लेते हैं ठीचे देखिए इसे इसे लिए उज़कर हम डाइलन टू निकालेंगे तो हम लिख लेते हैं area of Rhombus क्या होता है area of rhombus हम वहारा होता है half multiplied d1 into d2 simple तो देखो area of rhombus हमने ले लिए यह 24 है यह हमने जो निकाला था half लगा लेते हैं एक d1 हमें given था जो कि था 8 और d2 हमें यहां से निकालना था इससे cancel और करते हैं 2 4 जा 8 अब यह जो यह है 4 वाला यहां जाके divide में जाएगा simple सा आप कर सकते हैं से तो लेख सकते हैं 24 को divide करेंगे जब हम 8 के साथ 24 को 8 के साथ divide करेंगे तो क्यांगे 8 3 जा 24 तो यह हो जाएगा 3 cm simple सा तो दा solve कर लेंगे हमने कुछ नहीं किया इसमें हमने इसे क्या मान लिया है यहां पर एक पैलोग्राम मान लिया पैलोग्राम जैसे इसे माना थो हम इसका area निकाल सकते हैं क्योंकि हमाँ पास base भी है और height भी है जो area हमारा इस तरह से यहां आया है वो हमारा आ जाएगा रोमबस का area रोमबस के area में पूट करने के बाद हम डीटू निकाल सकते हैं सिंप्ली हमाँ पास सारी चीजे तो हैं बस सिंप्ली यह निकालना है बहुत इजी कोशन है आप एक बाद ट्राइग कीजिएगा इसली समझ में आ जाएगा बस में चीजिस में ही ध्यानक निकी क्या थी कि रोमबस इस आल्सवे पैलरोग्राम और पैलरोग्राम का area निकाला जो हमने as a रोमबस का area लिया है देनांसर निकाला है ओके स्टूरेंट्स थैंक यू